हेलो गईस तो कैसे आप लोग तो आज मैं आप लोकिल ला चुका अन बॉक्सिंग वीडियो और जैसा मैंने कम्यूनिटी पोस्ट में बताया था कि मैं एक वीडियो लाने वाला हूं तो वो थी एक अन बॉक्सिंग वीडियो वो भी मेरे नए आरे स्थींग फाइव की यह डेफिनिटली मेरा में क्यूग होगा तब यह तो मैंने इसको खरीदा है मैं खरीदाने मुझे बढ़ एज़ा बड़े कि मिला वो भी एक महीने बाद तो इसके बॉक्स के अंदर देख लेते हैं यह तो रहा क्यूग और यह एगदम फ्रेशली अब आपने कर रहा हूं गाई पताने इसमें प्लास्टिक क्यों नहीं है और यह मुझे का स्टेंड और अंदर एक्सेसरी बॉक्स उसको इस से निकालते हैं पीछे वारी से खोली देता है तो यह असेसरी बॉक्स में हम लोगको एक स्क्रू मिलता है और यह एक मैनुएल ए स्क्रूम कहाँ है अच्छा अच्छा चलो में बताय देता हूं यह क्यू एक्चली एक्चली तूआगया था और मैंने इसको खोल दिया और इसका मैनुएल फेग दिया था क्योंकि क्यों क्यों कि मैनुएल की किसको जरुवरत होती है आप ही लोग बताईए और तो ये स्क्रूराइवर इसको वापस डाल देते हैं इसका कोई काम नहीं क्योंकि मैं कभी यूज नहीं करूंगा क्योंकि क्यूब में एक्वर्फेक्टली सेट है पहले से डिफॉल्ट ली और ये स्टैंड भी करते हैं साइड इसके ऊपर रख दे इसके अच्छी है और मुझे कॉर्ण कटिंग टेस्ट करना चीज नहीं आता है वाइस तो प्लीज कमेंट में रोस्टिंग नहीं प्लीज बैक कॉर्न कटिंग भी अच्छी है थोड़ा अटकता है वाट कोई प्रॉब्लम नहीं अच्छा क्यूब है और इसकी टर्णिंग बहुत स्मूध है तो चली इस पर एक सॉल करते हैं कैस कोई मुझे अपने सॉल पर जज़ नहीं करेगा क्यूंकि मैं दो महीने बाद एक सॉल कर रहा हूं तो प्लीज डोंट ज़ज गाईस तो सॉल करते समय मुझे कोई लॉक फील नहीं हो और इसके पॉपफ होगने के चांसेस बहुत कम है क्योंकि इसके पीसेस लूज भी है तर्न करने में पर टाइटली पैग्ड़ और इसके मैगनेट्स तो अविसली स्ट्रॉंग है बहुत बहुत ही बढ़िया है क्यूब तो तो मैं आपको रिवेंट करता हूं यह आप बाए कर लिए क्योंकि यह क्योंकि अब जल्दी बोल कल सुबह पनवेल निकलना है अच्छा क्यूंग है तो फिर तो मिलते हैं अगली वीडियो में और आप भी लोग बताईए अगली वीडियो क्या हूँ सीफ और मैं आप लोग को सिखाऊं कि क्या कमेंट्स में बताईएगा बाए गाइस